रबी सीजन में गेहूं व चने की उपज के लिए किसानों को नहर का पानी उपलब्ध कराने में सिंचाई विभाग के अधिकारियों को खासी मशक्कत करनी पड़ रही है। रसूखदारों लोगों ने नहर के बीच हेड़प लगाने से टेल एरिया के किसानों को समय से पानी नहीं मिल पा रहा है। बीते दिनों टिमरनी क्षेत्र की अजनई माइनर के अंतर्गत आने वाले कुछ गांव के किसानों ने डैम से पानी छोड़ जाने के छह दिनों बाद भी पानी नहीं मिलने से नाराज किसानों ने अजनई पर प्रदर्शन किया था। किसानों का कहना है कि चौबीस किलोमीटर लंबी नहर में पानी छोड़े जाने के छठवें दिन मात्र सात किलोमीटर ही पानी पहुंच पाया है। उधर जल संसाधन विभाग की कार्यपालन यंत्री सोनम वाजपेयी ने बताया कि हमारे द्वारा टेल एरिया सहित पूरे क्षेत्र के किसानों को सिंचाई के लिए नहर का पानी समय से उपलब्ध कराए जाने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन कुछ लोगों ने नहर के बीच हेड़प लगाकर पानी के प्रवाह को रोक लिया जाता है, जिसके चलते बुधवार को सिंचाई विभाग के कर्मचारियों ने अजनई माइनर के टू are, three are एवं पाँच आर के पास नहर के बीच बने हेड़प को तोड़ दिया है। ई ई वाजपेयी ने बताया कि नहर के बीच हेड़प लगाकर पानी के प्रवाह को रोकने वाले लोगों को चिन्हित किया जा रहा है। ऐसे लोगों के खिलाफ नियम अनुसार कार्रवाई की जाएगी ताकि अंतिम छोर के किसानों को समय से पानी मिल सके। विधायक प्रतिनिधि सुनील दुबे ने कहा कि किसानों को समय से पानी मिल सके, इसको लेकर अधिकारियों के साथ जाकर सतत मॉनिटरिंग की जा रही है। सभी किसानों को पानी उपलब्ध कराने के प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि यहाँ जरूरत के मुताबिक गेज से पानी छोड़ा गया। अगले दो से तीन दिनों में तजपुरा क्षेत्र में नहर का पानी पहुंच जाएगा।
टेल क्षेत्र में निरंतर पानी पहुंचाने के लिए प्रयास किया जा रहा है, परंतु कुछ किसानों द्वारा बार बार हेडअप्स लगाए जाते हैं, जिससे कि नहर संचालन में असुविधा होती है। इसलिए आज अजनई नहर पर हमारे द्वारा हेडअप्स हटाए गए हैं एवं कृषकों को भी समझाइश दी गई है कि आगामी दिनों में अगर इस तरह के हेडअप्स लगाए जाएंगे तो उनके कृषकों को चिन्हित कर कर उन पर जो आवश्यक कार्रवाई होगी वो की जाएगी।